नमस्कार विध्यारतियों, संदीव जैन क्लासिस पर आपका पुना, हार्दिक, स्वागत और अभीनंदन आज हम कक्षा 10 संस्कृत के पाठे पुस्तक इस पंदना के साथ में अध्याय लोक हितम ममकर्णियम का अध्यायन करेंगे यह संस्कृत भाषा का अत्यंत मधूर, सरल, तरल, सरस गीत है और इसको हम यहाँ पर समझने का प्रयत्न करेंगे और इस गीत की रचना जो है वो अत्यंत सरल भाषा में और सरल शैली में की गई है तो आईए हम इस गीत को समझते हैं मनसा सततम इस्मरनियम, वचसा सततम वदनियम, लोक हितमम करनियम इस पद्य में कवी मन वचन और कर्म से सदेव लोक कल्यान की भावना की प्रेणा देते वे कहते हैं के मनसा सततम इस्मरनियम, मन के द्वारा लगातार इस्मरन करना चाहिए मनसा यानि मन के द्वारा सततम का मतलब लगातार इसमरनियम का मतलब इसमरन करना चाहिए मन के द्वारा सदेव क्या इसमरन करना चाहिए हमें हमारे मन में हमेशा लोगों की भलाई का विचार करना चाहिए हम हमेशा ये सोचें कि हम लोक कल्यान कैसे कर सकें लोगों का भला कैसे कर सके, यह हुई मन की बात, दूसरी लाइन देखें, वाणी के द्वारा सदेव बोलना चाहिए, सदेव कैसा बोलना चाहिए, सदेव ऐसा बोलें, जिससे दूसरे लोगों का भला हो, जो लोग कश्ट में हैं, विपत्ती में हैं, उनका भला हो, तो कि द्वारा हमेशा लोगों के भले के बारे में हमें बोलना चाहिए लोक हितमम करणियम और कारी हमें कैसा करना चाहिए लोक हितम लोगों के कल्यान का तो कभी कहते हैं कि मुझे हमेशा लोक कल्यान करना चाहिए तो तीन पंक्तियों में देखे पहली पंक्ति में मन दूसरी पंक्ति में वचन और तीसरी पंक्ति में कर्म मन वचन और कर्म से में लोगों के कल्यान के बारे में ही विचार करूं बोलूं और कार्य करूं यह प्रथम पद्य में कभी कहना चाहते हैं इस पद्य में कभी जो हैं वो कहना चाहते हैं कि मैं अपने सुखों में ही सनलगन ना रहूं और जागरित रहते हुए लोगों का कल्यान करूं प्रथम पंक्ति से देखिए न भोग भावने रमनियम भोग भावन यानि ऐसा भावन जिसमें मैं सुखों में सलगन रहूं भोगों के भावन में यानि इस भोतिक संसार में मुझे इस भोतिक संसार में अपने ही सुखों में रमन ना करते रहना चाहिए यानि मैं अपने सुखों में ही सलगन ना रहू नचा सुख शैने शैनियम और मैं अपने सुख की सैया पर शैन ना करता रह जाओ यानि मैं लोगों के दुखों की परवाना करते वे अपने सुख में ही डुबा रहू अपने सुख की निद्रा में ही शैन करता रहू ऐसा नहीं करना चाहिए अहर निशम जागर नियम अहर निशम का मतलब होता है दिन रात जागर नियम जागरित रहूं जागता रहूं साउचेत रहूं यानि मुझे दिन रात साउचेत रहना चाहिए जागरित रहना चाहिए यहाँ जागर नियम का कहने का मतलब है कि हमें अपने आसपास की परिस्थिती को ध्यान रखना चाहिए, साउधान रहना चाहिए, सचेत रहना चाहिए और सचेत रहते वे हमें लोगों के कल्यान का कारिय करना चाहिए लोगों के कल्यान का कारिय मुझे करना चाहिए तो इस पद्यास में हमने देखा कि हमेशा मुझे भोतिक संसार में ही रमन नहीं करना चाहिए हमेशा मुझे अपने सुक्र की शैया पर ही सयन नहीं करना चाहिए और दिन रात मुझे जागरित रहना चाहिए सावधान रहना चाहिए और लोगों का कल्यान करना चाहिए ऐसा मैं ध्यान में रखूँ, ऐसा मैं इसमरण में रखूँ इस पद्य में हम देखेंगे कि कवी यहाँ पे कहना चाहते हैं कि हमें अपने दुखों की गणना ही ना करते रह जाना चाहिए, अपने सुखों में ही डूबे वे रहते वे नहीं रह जाना चाहिए, हमें अपने कारिय को गती प्रदान करते वे लोगों के कल्यान का कारिय करना चाहिए तो न जातु दुखम गणनियम, जातु का मतलब कभी भी, दुखम गणनियम, गणनियम का मतलब गणना करनी चाहिए, यानि कभी भी अपने दुखों की गणना मुझे नहीं करनी चाहिए, हो सकता है मेरे जीवन में बहुत सारे दुखों, मैं उसी और देखता रह जाओं, मै या दूसरे इस्थिति देखिए ये बनती है, कि मैं अपने ही सुक के बारे में मुझे नहीं सोचना चाहिए, निज सोक्यम यानि अपना सुक मननियम क्या है, मतलब मनन करना चाहिए, सोचना चाहिए, मुझे सिर्फ अपने ही सुख के बारे में नहीं सोचना चाहिए मैं कोई भी कार्य करते समय सभी के बारे में सोचू लोगों के कल्यान के बारे में भी सोचू कार्य छेत्रे त्वरणियम और कार्य छेत्र में मैं गती प्रदान करू त्वरणियम का मतलब होता है शिग्रता करनी चाहिए यानि मुझे जल्दी करनी चाहिए हो सकता है कि बहुत सारे कारिय हमारे कारण, हमारे आलस्य के कारण या हमारी इस परकार की सोच के कारण रुके वे हो उनको गती दी जा सकती हो तो हमें उन्हें गती देनी चाहिए ताकि उससे लोगों का भी कल्यान हो लोग कल्यान की भावना उससे प्रसपूर्टित हो तो कारिय छेतर में हमें सिगरता करनी चाहिए त्वरनियम जल्दी करना चाहिए लोक हितमम करनियम और मुझे लोगों का कल्यान करना चाहिए तो इस पद्य में हमने देखा कि हमें मुझे अपने ही दुख की गणना में सलगन न रह जाना चाहिए अपने ही सुक पर चिंतन न करते रह जाना चाहिए मैं कोई कार्य में अगर गती प्रदान कर सकता हूं तो उसे मुझे गती प्रदान करनी चाहिए और लोगों का मुझे कल्यान करना चाहिए दुख सागरे तरणियम, कष्ट परवते चरणियम, विपत्ती विपिने भ्रमनियम, लोक हितमम करणियम इस पत्य में कवी दुख, कष्ट और विपत्ती की परवाना करते वे लोगों की कल्यान की भावना को दुख सागरे तरणियम दुख रूपी सागर में तेरना चाहिए हो सकता है कि एक बहुत बड़े रूप से दुख जो है हमें चारों तरफ से घेर ले और यहां पर कवी ने दुख की तुलना सागर से करते वे कहा है कि वो दुख आपको दूबाने का प्रयत्न करेगा लेकिन आपको उसमें तेरना चाहिए यानि इस प्रकार से आप उस दुख से बाहर आ सकते हैं और कष्ट पर्वते चरणियम हो सकता है कष्टों का पर्वत आपके सामने उपस्तित हो जाए इतने कष्ट रूपी पर्वत का कहने का मतलब कभी का यह है कि कष्टों का पहाड आपके सामने उपस्तित हो जाए आपके जीवन में पगपग पर कष्ट उपस्तित हो जाए तो कि आप उसे पार कर सकें विपत्ति विपिने ब्रह्मनियम और विपत्ति रूपी वन में ब्रह्मन करना चाहिए यानि आपके उपर कश्ट और विपत्ति के एक विपिन में विपिन का मतलब होता है वन में तो उस जंगल में आप चारों तरफ गिर जाएं आपको कहीं रास्त नजर ना आए लेकिन आप वहां ब्रह्मन करते रहें चलते रहें वो सकता है आपको रास्ता मिल जाए उससे घबराना नहीं है लोक हितमम करनी है और इन सब चीजों के होते वे भी लोक कल्यान की भावना मेरे मन में रहें लोक हितों का कारिय मुझे करना चाहिए तो इस पध ने हमें दी है गहना रण्ये घनांदकारे बंदु जना ये इस्टिता घवरे तत्रमया संचर्णियम लोक हितमम करनीयम इस अंतिम पध्यांस में कवी कहते हैं कि हो सकता है कि आपके जो बंदु जन है और जो दीन दुखी और विपतिगरस्त लोग हैं वो कहीं गहरे गर्त में कहीं गहने अंदकार में गहन आरण्ये में हो तो आपको वहाँ जाना चाहिए ऐसे लोगों की साहिता करनी चाहिए और लोक कल्यान की भावना रखनी चाहिए कभी कहते हैं गहन आरण्ये गहन आरण्ये का मतलब होता है गहन वन में गहने वन में गहनांदकारे का मतलब ह की कि सभी बंदू जाने तो ये सब वहां पे किसी गहरे गर्त में इस्तित हों किसी गहरे गर्त में इस्तित होने का मतलब है गहरे विपिन में होने का अर्थ है गनांदकार में होने का अर्थ है कि लोग जो है अत्यंत कष्ट प्रद इस्तिती में हो अत्यंत दुख की इस्तित वहां मुझे चलना चाहिए यानि उस और मुझे जाना चाहिए जहां लोगों की मैं मदद कर सकूँ ना कि उस और के जहां पे सिर्फ मेरे सुक हो और दूसरे लोगों के दुख की मुझे कोई परवा नहीं हो ऐसी और मुझे नहीं जाना चाहिए मुझे उस और जाना चाहिए जहां में लोगों की मदद कर सको विपत्ति से लोगों को बाहर निकाल सको लोग हितमम करनी है लोगों का हित लोगों का कल्यान मुझे करना चाहिए तो इस अंतिम पद्य में हमने देखा कि कभी कहते हैं कि जो हमारे बंदू लोग हैं, कोई भी लोग हैं, वो चाहिए विपत्ती में फसेवे दीन दुखी लोग हैं, वो हो सकता है गहरे वन में, घंगोर अंदकार में, किसी गर्त में फस गए हो, किसी कठी निस्तती में वो लोग वहां फसेवे हो, कस्ट में हो, परिशानी में हो, तो वहां मुझे जाना चाहिए और उन विपत्ती में फसेवे लोगों की मुझे साहिता करनी चाहिए और मुझे सदेव लोक कल्यान करना चाहिए तो हमने देखा कि ये एक सरस सरल और मदूर गीत और हमें प्रेरित करने वाला, लोगों की मदद करने वाला ये मदूर गीत, इसमें कुछ छोटे-छोटे सरल प्रश्न बनते हैं, उन प्रश्नों के उत्तर जो हैं, आपके इन पांच जो पद्य हैं, इनहीं में छुपे वे हैं, और सरल पद्य हैं, हम अगर इन्हें याद कर लेते हैं, तो आपके सारे प्रश्नों के उत्तर इसमें समाहित हो जाते हैं, तो आशा है आपको ये पार्ट जो है, समझ में आ गया होगा, यदि आपको ये वीडियो लेसन पसंद आ है, तो आप इसे लाइक जरूर करें, और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, बहुत बहुत धन्यवाद.